छात्रवृत्ति 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन का डेट जारी हो गया है। दो चरण में आपका ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है, जिसके लिए अगर आप 2022 में इंटर या मैट्रिक पास किए हैं, गर्ल्स हैं या बॉयज़ हैं, फर्स्ट या सेकेंड डिवीजन से हैं, तो इसके लिए आप ऑनलाइन कर सकते हैं। पच्चीस हज़ार और दस हज़ार रुपये के लिए ऑनलाइन छात्रवृत्ति के लिए आवेदन मांगे गए हैं। तो जानते हैं पूरी प्रक्रिया किस तरीके से दो चरण में आपको आवेदन मांगा गया है और किस तरह से आपको आवेदन करना है। तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेंगे ताकि स्कॉलरशिप की हर अपडेट सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती रहे। कल्याण के अंतर्गत जो भी छात्र यहाँ पे आवेदन करना चाहते थे उनके लिए बड़ी खुशखबरी, आपके लिए दो चरण में आवेदन यहाँ पे शुरू किया गया है और सभी छात्र दसवीं के हैं या बारहवीं के हैं यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि जो अगर 12th पास है तो पच्चीस हज़ार और 10th पास है तो दस हज़ार रुपये के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है, जिसमें यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है कि दो चरण का मतलब हो जाएगा, जैसे कि जातिगत बात किया जाए तो OBC, general, OBC, SC, ST सभी जाति को यहाँ पे पैसा मिलता है और जनरल में उसी तरीके से मिलता है। लेकिन यहाँ पे दो चरण की बात की गई, तो आइए दो चरण समझते हैं कि दो चरण क्या है, कैसे आपको आवेदन करना है। क्योंकि अगर आप फर्स्ट डिवीजन है तो फर्स्ट डिवीजन में आपको पता है कि सभी कास्ट को मिलता है पैसा, लेकिन अगर आप सेकेंड डिवीजन है तो सेकेंड डिवीजन में सिर्फ एससी और एसटी को मिलता है। तो अभी जो आवेदन यहाँ पे मांगे गए हैं वो सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट डिवीजन के लिए मांगे गए हैं और उसमें भी यहाँ पे जातिगत जो है वो यहाँ पे बोला गया है कि अगर आप ठीक है एस सी एस टी हैं या पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग है तो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन जो है वो यहाँ पे कर सकते हैं। यानी O B C, S C, S T इन तीनों का यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन जो है वो शुरू कर दिया गया है। देखिए यहाँ पे आपका न्यूज़पेपर में भी पब्लिश किया गया है कि जो भी मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग योजना जो है बिहार बोर्ड से प्रथम श्रेणी से जो विद्यार्थी पास है उनके लिए आवेदन जो है वो यहाँ पे मांगा जा रहा है। अगर आप यहाँ पे दसवीं या बारहवीं पास है तो आपकी फैमिली इनकम ढाई लाख से कम होनी चाहिए, यानी सालाना ढाई लाख से कम होनी चाहिए आपके पापा की इनकम। ठीक है, दस्तावेज जो है जाति प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, दसवीं कक्षा का मार्कशीट या 12th पे है तो 12th का मार्कशीट, निवास प्रमाण पत्र, बैंक खाते की जानकारी, अकाउंट नंबर यदि सभी लिंक है तो आपको पासपोर्ट साइज का फोटो भी दो आपको लगेगा। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे उम्मीदवार पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की आधिकारिक वेबसाइट पे जाएं और उसके बाद जो है मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन दिखाई देगा, वहीं आपको क्लिक करना है। और देखिए यहाँ पे कैसे करना है बिल्कुल ध्यान से आप देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं समझा रहा हूँ। ऑनलाइन करने के लिए आपको गूगल में आके बिहार हेल्प सर्च करना है और बिहार हेल्प डॉट इन पे जाना है। ठीक है, इसके बाद आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको स्कॉलरशिप वाले सेक्शन पे जाना होगा।
स्कॉलरशिप का सेक्शन इस तरीके से खुल गया है, तो यहाँ पे आपको सारी स्कॉलरशिप की जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है, कि किस स्कॉलरशिप में किस दिन से आपका ऑनलाइन है और कैसे आपको ऑनलाइन करना है, चाहे वो 10वीं पास है या 12वीं पास है, e kalyan है, सभी का यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। तो आप जो है यहाँ पे जाकर आप, ठीक है, अपने लिंक के अनुसार यहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि जो भी गरीब छात्र है, ओबीसी है, एससी एसटी है, जो मेधा छात्रवृत्ति होती है, जो मेधा छात्रवृत्ति होती है उसे यहाँ पे आवेदन शुरू कर दिया गया है। मेधा छात्रवृत्ति में जो है वो यहाँ पे आपको, ठीक है, यहाँ पे देखिए मेधा छात्रवृत्ति का डिटेल यहाँ पे देखिए क्या बताया गया है। मंत्री की तरफ से निकाला गया है अत्यंत पिछड़ा वर्ग मेधावृत्ति योजना, ठीक है, इसमें बच्चों को 10वीं या 12वीं पास होने चाहिए और प्रथम श्रेणी से बच्चों को 10,000 और 15,000 की छात्रवृत्ति दी जा रही है। ये मेधावृत्ति योजना का अलग से फ़ायदा दिया जाता है, वो तो आपको मिलता ही है 25,000 इंटर पे या 10,000 मैट्रिक पे, लेकिन मेधा छात्रवृत्ति के अंतर्गत भी आवेदन कर देते हैं, जिसमें गरीब छात्रों को दिया जाता है जिनकी वार्षिक इनकम 2.5 लाख से कम है, उनको अगर इंटर पास है तो 15,000 और मैट्रिक पास है तो 10,000 है, और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो है वो यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। तो आप सभी छात्र जो है यहाँ पे देखिए वेबसाइट भी दिया गया है, ठीक है। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो B S E B C welfare dot B I H dot N I C dot in पर जाके आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा, या साइबर कैफ़े में भी जाके आप बता सकते हैं कि मुझे अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो है मेधावृत्ति योजना का ऑनलाइन आवेदन करना है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया गया है। बाकी जो आ, डेट बच गए कि सर e kalyan के अंतर्गत जो आपका पैसा मिलता है उसके लिए सभी जाति का पूरा क्लियर रूप से ऑनलाइन आवेदन कब शुरू होगा, अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक जो है e kalyan के अंतर्गत जो 25,000 और 10,000 की राशि मिलती है उसका आपका ऑनलाइन आवेदन जो है वो शुरू कर दिया जाएगा। तो सारी जानकारी आपको समझा दी गई है, तो बने रहें इस चैनल के साथ, जो भी अपडेट आएगी स्कॉलरशिप की आपको मिलती रहेगी।